मॉंस रेस्पी में आपका स्वागत है आज हम बनाने वाले हैं चोकलेट आई स्क्रीम जो कि हम हल्दी तरीके से बनाएंगे चलिए बनाना शुरू करते हैं यह फ्रीज बनाना शुरू है यह हमने बनाना को पीसीज करके फ्रीजर में रख दिया था दो गुंटे के लिए बिल्कुल अच्छे से फ्रीज हो गए हैंगे अब हम जार लेंगे बहुत इजी मैटड़ के हम बना रहे हैं इसके अंदर हम यह डाल देंगे यह सारे बनाना शुरूंगे इस बनाना शुरूंगे यह वन फोर्थ कप मिल्क पाउडर है यह हम इसके अंदर डालेंगे अगर आपके बस मिल्क पाउडर नहीं हो तो आप कंडैंस मिल्क भी डाल सकते हैं और अगर आपके बस कंडैंस मिल्क भी नहीं हो तो आप फुल क्र 2 teaspoon डाला हमने कॉको पौडर, इसमे थोड़ा सा डाला पॉघना एसेंस, 1 4th teaspoon के क्रीम, 1 4th cup फुल क्रीम दूद है, यह इसके अंतर डाल दीगे हम, इसको बंद कर देंगे, इसको हम मिक्सी में ब्लेंड कर लेंगे इसको अच्छे से, यह हमने ब्लेंड कर ली है, यह रिखे, इतना क्रीमी बैटर बनकर थयार हुआ है य अब हम इसको जमाने के लिए किसी भी airtight container में डालके इसको जमा सकते हैं, freezer में रख सकते हैं आप चाहें तो किसी तीन में भी डाल के रख सकते हैं, बट डखकन जो एयर टाइट होना जी हो उसका, अब हम इस एयर टाइट कंटेनर में इसको शिफ्ट कर देंगे, डाल देंगे इसको इसके अंदर, इसको टैप कर देंगे, जो इसके बबल से थोड़े से वो निकाल टोने के लिए रख दीजे, तो यह आपके आइस्ट्रेम त्यार हो जाएगे, यह ओवर नाइट हमने फ्रीज में रख दी थी, अब हम इसको खोल लेते हैं, बाउल में निकालेंगे इसको, अब हम इसको स्कूप करेंगे, अब इसको हम चॉकलेट सिरप से गार्नीश करेंगे, हमारी चॉकलेट आइस्ट्रिम बनकर त्यार है, आपको यह मेरी रेस्पी कैसी लगी, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताईए, अगर आपको यह मेरी रेस्पी अच्छी रगी हो, तो इसको लाइक कीजिए, फैमली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफकेशन बेल को अन कर दीजिए, ताकि जब भी हम नया कंटेंट ढाले, तो आपको पता चल जाए, आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फोलो कर सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बोक्स में है, चलिए मिलते हैं अगली वीडियो,